Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो NCERT भर्ती 2023 जो है इसका एडवर्टीजमेंट जो है रिलीज हो चुका है। इसमें PRT, TGT, PGT सभी पोस्ट पे जो है वैकेंसीज आई हुई है। बीएड किया है आपने, btc किया है, सभी एलिजिबल हैं। कुछ पोस्ट में बीएड वाले भर पाएंगे, कुछ में btc वाले भर पाएंगे। सब कुछ डिटेल में सुनिएगा। और हाँ, अगर आपने जस्ट ctet क्लियर किया है ना, तो आप सभी के पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इसमें जो है अप्लाई करने का। ठीक है, सभी State Allow है और आपका इसमें जो है फॉर्म के एक भी रुपए नहीं लगेंगे। इसमें बस एक इंटरव्यू होना है और एग्जाम नहीं होना है। ठीक है, तो प्लीज़ पूरा वीडियो अंत तक देखना। इसमें आपको एक एक चीज़ पता चलेगी कि इस समय आपको पता है कि, अ, वैकेंसीज तो आती नहीं है। जून में ही आपका इसमें जो है इंटरव्यू होना है। उसके बाद से आपको लास्ट तक आपको अपनी ईमेल आईडी पे पता चल जाएगा कि आप सेलेक्ट हुए हैं या नहीं हुए हैं। पैसे लगने नहीं है तो फॉर्म सभी लोग भर सकते हैं। कहाँ से वैकेंसी है सारी डिटेल्स आपको मेरी इसी वीडियोस मिलेंगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस को लाइक कीजिए, क्योंकि टीचिंग से रिलेटेड PRT हो, TGT हो, PGT हो, जो भी जिस पे वैकेंसीज आती है मैं बताती हूँ आप सभी को। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने इसलिए हाईलाइट भी कर दिया सो that आपको अच्छे से समझ में आए। यहाँ पर आप देखिए, मैं एक एक चीज़ आपको बता रही हूँ। ये आपका PGT का है, ये आपका यहाँ पर देखिए सब कुछ डिटेल में है। TGT साइंस है, TGT फिजिक्स है, TGT कॉमर्स है, PGT होम साइंस है, PGT इंजीनियरिंग ग्राफिक्स है, WET एग्रीकल्चर है, PGT इकोनॉमिक्स है, TGT कंप्यूटर साइंस है, ये TGT Urdu, Gujarati, mathematics, fine art, history, English, TGT Hindi, TGT physical education, PGT geography, TGT geography, WET and primary teacher. तो इतने सारे TGT, मतलब जिसमें आपने ग्रेजुएशन में जो सब्जेक्ट किया होगा वो यहाँ पर दिया हुआ है। साथ में आपका प्राइमरी टीचर है और इनका डेट ऑफ टाइम दिया है इंटरव्यू का। तो यहाँ ये वाला सेक्शन है आपका इंटरव्यू वाला, 1/6/2023, मतलब जिसमें आप आवेदन करना चा-, चाहते हैं तो जून से स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं 1 से लेकर 9 जून तक लास्ट डेट है। तो जो भी सब्जेक्ट में आप आवेदन करेंगे उसी पर आपका इंटरव्यू होना है। ठीक है, सैलरी भी दी गई है और एज लिमिट आप देख सकते हो सब में अलग अलग है, 40 से 35 इतनी एज लिमिट है। PGT वाले में 40 है और प्राइमरी टीचर वाले में 30 है। तो लास्ट ओके ये दिया गया। और बाकी आप सैलरी भी देख ही सकते हैं यहाँ पर आपका जो है आपको कम से कम इसमें 28 से 29 या 30 हज़ार तक आपकी सैलरी होने वाली है इसमें। तो जो लोग भी किए हुए हैं आप देख सकते होंगे इसमें PGT हो चाहे TGT हो, आप सब अप्लाई जरूर करना। अगर आप बस प्राइमरी टीचर में बनना चाहते हो टीचर, तो यहाँ पर आपको 12th चाहिए, क्योंकि आपको पता है 1 टू 5 में 12th चाहिए होता है, साथ में आपका डीएलएड होना और CTET, ठीक है। और TGT में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए पी और बीएड होना चाहिए। डिटेल्स मैं आपको बताने वाली हूँ कहाँ से आया है वो देख लेते हैं। ये आपकी वैकेंसीज जो है NCERT की आपको पता ही है, सब जानते ही हैं, इसके बारे में मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है। केवल एक इंटरव्यू होना, होना है 23 से 24 के लिए। और हाँ, ये कॉन्ट्रैक्चुअल पे है, परमानेंट नहीं है। बट येस, कॉन्ट्रैक्चुअल में ऐसा नहीं है कि आपको तुरंत निकाल देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। सैलरी भी काफ़ी अच्छी दे रहे हैं, अगर आप चाहें तो अप्लाई जरूर करना, क्योंकि बीच में कोई वैकेंसीज तो मिल नहीं रही है। और ये अजमेर से आई है, बट यहाँ पर सभी स्टेट वाले अलाउ कर सकते हो, क्योंकि NCERT किसी स्टेट का नहीं होता, आप सब जानते हैं।
ठीक है, सीबीएसई के द्वारा होता है। तो आप अजमेर मतलब राजस्थान वाले भी कर सकते हैं, आसपास वाले, या फिर जो यूपी हैं, बिहार हैं, कोलकाता हैं, अगर उसके वहाँ से कुछ बच्चे होते हैं जो बाहर जाके अपनी पढ़ाई कर रहे होते हैं तो वो यहाँ पर भी जाकर अपना कर सकते हैं जॉब के साथ अपना, ठीक है। वॉक इंटरव्यू होना है और उसके लिए यहाँ पर चीज़ें लिखी हुई है कि वॉक इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा जिस भी पोस्ट पर आप करना चाहते हैं। इच्छुक अभ्यर्थी निम्नलिखित दिनांक को, अलग अलग दिनांक को जो है अपने बायोडाटा जिसमें आपका फोटो होना चाहिए, स्व सत्यापित प्रमाण पत्रों की छाया प्रतियों के एक एक सेट एवं समस्त मूल प्रमाण पत्र के साथ, मतलब एक एक फोटो कॉपी एंड ओरिजिनल जो भी आप डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे उसके साथ आपको लेकर जाना है। एप्लीकेशन फॉर्म इसी के नीचे दिया गया है, वो आपको वही नीचे वाला ही भरना है। एक बार चलो देख लेते हैं क्राइटेरिया क्या है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देखो इसेंशियल वाला सही है, डिजायरेबल वाला मतलब होता है ना कि अगर है तो ठीक है, अदरवाइज फिर भी आपका काम चल जाएगा। तो ये देखिए PGT का है, biology, physics, commerce, home science, economics, geography, इसके लिए आपके पास ये होना चाहिए। अब PGT है तो भैया पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए इससे, तभी तो आप कर पाएंगे। और bed हुआ, ठीक है, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। वैसे ही TGT का बता देती हूँ, सारे सब्जेक्ट का यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते होगे TGT, ये देखिए science, Urdu, Gujarati, Hindi, English, mathematics, geography, agriculture, तो ये भी आपको पता है। अच्छा TGT में आपका CTET चाहिए, CTET मांगा इन्होंने, कोई स्टेट का, क्योंकि NCERT है ना, CTET चाहिए और bed वाले चाहिए जिसमें आपका पचास प्रतिशत मार्क्स होना चाहिए, या फिर अगर bed नहीं है तो आपका four year integrated degree course होना चाहिए NCERT और एनी अदर इंस्टीट्यूट, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो CTET वाले भी भर, भर लेंगे आराम से TGT में, और इसमें आपके जो भी सब्जेक्ट्स हैं तो आप अच्छे से पढ़ लेना। TGT फाइन आर्ट, इसमें आपका डिप्लोमा होना चाहिए आर्ट में, और आपका टीचिंग हिंदी इंग्लिश आपको पता होना चाहिए, बस ऐसा कुछ नहीं कि इसमें आपको bed चाहिए, CTET नहीं चाहिए। बाकी TGT फिजिकल एजुकेशन का भी आप पढ़ सकते हैं, इसमें बीपीएड होना चाहिए। TGT कंप्यूटर साइंस में आपका, आपने अगर कंप्यूटर लिया हो बीसीए, बीएससी, बीए, बीकॉम, वो होना चाहिए बस, ठीक है। इसमें आपका कोई CTET या फिर bed नहीं मांगा है, आप देख सकते हो। प्राइमरी टीचर के लिए देख लीजिए, प्राइमरी टीचर में तो आपको पता है कोई सब्जेक्ट वाला तो होता नहीं है। सीनियर सेकेंडरी स्कूल मतलब आपका जो इंटर है उसमें आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स, बाकी S C S T O B C को इसमें क्वालिटी छूट भी मिलेगा, नीचे लिखा हुआ है, ये होना चाहिए। और आपका CTET क्लियर होना चाहिए वन टू फाइव वाला, ठीक है। Then आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी इसमें कहीं पर भी bed नहीं लिखा है। बाकी ये नीचे आप देख सकते हो लिखा है कि जो भी आप एलिजिबल कंडीशंस में आपको वर्क इंटरव्यू के लिए जाना है with their application in the following format, with जो नीचे दिया गया उसके साथ रिसेंट वाला पासपोर्ट साइज फोटोग्राफर, फोटोग्राफ होना चाहिए, ओरिजिनल आपके होने चाहिए डॉक्यूमेंट्स, प्रूफ ऑफ एज होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, S C S T O B C लेकर जाना, इस पर छूट मिलेगी ही, ठीक है। And a set of self attested copies होनी चाहिए, ठीक है, for scrutiny one hour before the commencement of the interview. तो एक घंटे पहले भी <clears throat> आपको वहां पर ये सारी चीज़ें सबमिट कर देनी है। बाकी आप ये इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेंगे तो आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है। Application form only in the prescribed format will be, केवल प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में ही होना है, यहाँ पे कोई ऑनलाइन आपका होना नहीं है। एप्लीकेशन फॉर्म नीचे दिया गया है, उसको फिल करना है। यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी आपके पास होनी चाहिए, without email ID photograph signatures आपका रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसी ईमेल आईडी आईडी पे आपका इंटरव्यू होने के बाद से आपको पता चलेगा कि आप सेलेक्ट हुए हैं या नहीं, ठीक है। तो बाकी और भी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ। Application forms not presented one hour before the commencement of interview. अब कमेंसमेंट होने के बाद से आप सोचो कि एक घंटे पहले हम दे दें तो वो will not be entertain, वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये देखिए, ये आपको लेके जाना है एप्लीकेशन फॉर्मेट, यहाँ पर देखिए नीचे ये रहा। इसमें आपको कुछ नहीं करना, अपना जिस पोस्ट पे आप TGT के लिए करना चाहते हैं वो लिखिए, अपना नाम लिखिए, मदर्स नेम, फुल एड्रेस लिख दो, पासपोर्ट फोटो साइज रिसेंट वाला, कैटेगरी जरूर मेंशन करो, डेट ऑफ बर्थ हो गया, age as on the date of interview, ये ठीक है। बाकी अपना क्वालिफिकेशन इसमें भरिए जो भी है, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं ये, और बस इसको लेकर ही जाना है, ठीक है। और भी एक चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगी, यहाँ पर देखिए इन्होंने लिखा है कि fulfilling the minimum eligibility condition does not, मतलब अब उसमें जो एलिजिबिलिटी है आप उसी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो चीज़ें सारी होनी चाहिए। In case of selection offer of appointment will be sent, वो ईमेल के माध्यम से uh, भेजा जाएगा। और हाँ, इसमें अगर आपने कुछ जो है जो एलिजिबिलिटी मांगी है और आप सोचो कि मेरा ये CTET नहीं है या फिर bed नहीं है, हम भर देंगे तो वो रिजेक्ट कर देंगे। तो इसलिए पोस्ट वाइज ही अपना करिए जिस पे आप करना चाहते हैं। इनकम्प्लीट एप्लीकेशन देखिए लिखा हुआ है कि वो नहीं करेंगे। Candidates already in job should get their application forward through their employers and send with no objection certificate, ठीक है, ये सारी चीजें लिखी गई हैं। और ये देखिए लिखा हुआ है कि the above selection temporary appointment will be subject to the conditions as mention and may be interrupted in the NCERT's letter, ये सारी चीजें दी गई हैं। और सीटों की संख्या बढ़ाई भी जा सकती है, ठीक है, बढ़ाई घटाई जाती हैं। आप जैसे कि सीटों की संख्या भी देख सकते हैं यहाँ पर, ये सारा आपको सीटों की संख्या मिल जाएगी। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं प्लीज़ अप्लाई जरूर करें। और ये अजमेर का है, NCERT का है, वॉक इंटरव्यू होना है, पैसे लगने नहीं है, केवल आपको इंटरव्यू देना है। सेलेक्ट हो जाते हैं तो अच्छी बात है, आपको एक जॉब भी मिल जाएगी साथ में और उसके साथ भी अपनी तैयारी कर सकते हो। और बाकी इसमें अच्छी बात यह है कि इन्होंने क्या किया है कि CTET को लिया है, नहीं तो बहुत से में क्या होता है कि केवल अपने ही स्टेट वालों को लेते हैं। इन्फॉर्मेशन है और वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें। ये पीडीएफ जो है मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे भेज दूंगी, आप वहाँ पे डिटेल से पढ़ लेना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.